नमस्कार, शुरुआत करते हैं अभ्यास प्रश्न से। हमारा प्रश्न था, हाल ही में समाचारों में देखा गया Veer Gatha Project 3.0 किसके साथ रक्षा मंत्रालय की एक संयुक्त पहल है? आपके विकल्प थे ए संस्कृति मंत्रालय, बी संचार मंत्रालय, सी सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, डी शिक्षा मंत्रालय। इसका सही उत्तर है विकल्प डी शिक्षा मंत्रालय। हाल ही में 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के एक करोड़ छत्तीस लाख से अधिक स्कूली छात्रों ने वीरगाथा परियोजना के तीसरे संस्करण में उत्साहपूर्वक भाग लिया। रक्षा मंत्रालय ने शिक्षा मंत्रालय के सहयोग से 2023-2024 में प्रोजेक्ट वीरगाथा 3.0 लॉन्च करने का निर्णय लिया, इसलिए विकल्प डी सही है। इसके तहत छात्रों ने सशस्त्र बलों के अधिकारियों, कर्मियों की बहादुरी और बलिदान के कार्यों का सम्मान करने के लिए कविताएं, पेंटिंग, निबंध, वीडियो आदि भेजे। आपको बता दें कि प्रोजेक्ट वीरगाथा प्रोजेक्ट की शुरुआत वर्ष 2021 में वीरता पुरस्कार के पोर्टल के तहत की गई थी। इसका उद्देश्य सशस्त्र बलों के बहादुरी के कृत्यों को उजागर करना और छात्रों के बीच देशभक्ति एवं नागरिक चेतना के मूल्यों को स्थापित करना है। इसके साथ ही आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और पहला प्रश्न है, Aadi Mahotsav के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह एक राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव है। दो, इसका आयोजन जनजातीय कार्य मंत्रालय के तहत किया जाता है। उपयुक्त में से कौन से कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। हाल ही में केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री ने झारखंड के जमशेदपुर में Aadi Mahotsav का उद्घाटन किया। यह महोत्सव 7 से 16 अक्टूबर तक आयोजित हो रहा है। गौरतलब है कि Aadi Mahotsav एक राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव है, इसलिए कथन एक सही है। इसका आयोजन जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत tribal cooperative marketing development federation of India limited द्वारा किया जाता है, इसलिए कथन दो सही है। यह महोत्सव आदिवासी संस्कृति, परंपराओं और कला को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में प्रस्तुत करने के लिए एक मंच के रूप में कार्य करता है। इसे आदिवासी पूर्वजों के योगदान के उत्सव के रूप में देखा जाता है, जो विभिन्न अद्वितीय आदिवासी समुदायों की संस्कृति, उनकी जीवन शैली और स्वयं आदिवासियों को प्रदर्शित करता है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न, राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन भारत सरकार के किस मंत्रालय से जुड़ा है? ए पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, बी नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, सी पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, डी विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इसका सही उत्तर है विकल्प बी नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय।
बीते 8 अक्टूबर को विश्व हाइड्रोजन और ईंधन सेल दिवस मनाया गया। इस अवसर पर नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय और भारतीय सौर ऊर्जा निगम लिमिटेड द्वारा नई दिल्ली में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस दिवस का उद्देश्य एक स्थायी ऊर्जा स्रोत के रूप में हाइड्रोजन की क्षमता पर चर्चा करना था। इस आयोजन के दौरान नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन के लिए अनुसंधान एवं विकास रोड मैप तैयार किया। आपको बता दें कि राष्ट्रीय हरित हाइड्रोजन मिशन हरित हाइड्रोजन के वाणिज्यिक उत्पादन को प्रोत्साहित करने और भारत को ईंधन का शुद्ध निर्यातक बनाने का एक कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य वैज्ञानिक अन्वेषण को प्रोत्साहित करना, नई सामग्रियों की खेती करना और प्रौद्योगिकियों को आगे बढ़ाने के लिए हरित हाइड्रोजन की प्रभावकारिता, भंडारण एवं परिवहन को बढ़ावा देने के लिए बुनियादी ढांचे की स्थापना करना है। यह नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय से संबंधित है, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार कीजिए। एक, किसी भी कर का अधिरोपण एवं उन्मूलन। दो, भारत की संचित निधि से धन का विनियोग। तीन, सरकार द्वारा उधार लेने का विनियमन। चार, जुर्माना लगाना। पांच, किसी स्थानीय प्राधिकारी द्वारा किसी भी कर का विनियमन। उपयुक्त में से कितने प्रावधान धन विधेयक के अंतर्गत शामिल हैं? ए केवल दो, बी केवल तीन, सी केवल चार, डी सभी पांच। इसका सही उत्तर है विकल्प बी केवल तीन। हाल ही में भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा कि केंद्र द्वारा धन विधेयक मार्ग के उपयोग को चुनौती देने वाली याचिकाओं की सुनवाई के लिए जल्द ही सात न्यायाधीशों की पीठ का गठन किया जाएगा। आपको बता दें कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 एक के तहत एक विधेयक को धन विधेयक माना जाता है यदि इसमें केवल निम्नलिखित सभी या किसी भी मामले से संबंधित प्रावधान शामिल हैं। ए, किसी कर का अधिरोपण, उन्मूलन, छूट, परिवर्तन या विनियमन, इसलिए एक सही है। बी, सरकार द्वारा उधार लेने का विनियमन, इसलिए तीन सही है। सी, भारत की समेकित निधि या आकस्मिकता निधि की अभिरक्षा और इन निधियों में भुगतान या निकासी। भारत की संचित निधि से धन का विनियोग, इसलिए दो सही है। ई, किसी व्यय को भारत की संचित निधि पर भारित व्यय घोषित करना या ऐसे किसी व्यय की राशि में वृद्धि करना। एफ, भारत की संचित निधि या भारत के सार्वजनिक खाते से धन की प्राप्ति या ऐसे धन की अभिरक्षा या जारी करना या संघ या राज्य के खातों का ऑडिट या उपखंड ए से एफ में निर्दिष्ट किसी भी मामले से संबंधित कोई भी मामला किसी भी स्थानीय प्राधिकारी द्वारा जुर्माना लगाना और किसी भी कर का विनियमन धन विधेयक के पूर्वावलोकन के अंतर्गत नहीं आता है, इसलिए चार और पांच सही नहीं है।
संविधान के तहत कोई विधेयक धन विधेयक बनने के योग्य है या नहीं, इस पर पहली बड़ी चुनौती आधार मामले में थी। 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने चार अनुपात एक के बहुमत से सरकार के पक्ष में फैसला सुनाया था और आधार अधिनियम को संविधान के अनुच्छेद 110 के तहत वैध धन विधेयक के रूप में मंजूरी दे दी थी, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, National framework for climate services यानी एनएफसीएस के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह global framework for climate services के अनुरूप होगा। दो, भारत में इसके निर्माण और कार्यान्वयन के लिए नोडल एजेंसी भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी होगी। उपयुक्त में से कौन सा है कौन से कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। भारत जलवायु सेवाएं और जानकारी प्रदान करने की दिशा में national framework for climate services शुरू कर रहा है। आपको बता दें कि national framework for climate services मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के नेतृत्व में शुरू की गई एक नई पहल है। यह जलवायु सेवाओं के विकास और वितरण को सक्षम करने के लिए एक बहु हितधारक मंच है। यह global framework for climate services के अनुरूप होने के साथ देश विशिष्ट मौसम और हितधारक के जरूरतों पर आधारित है, इसलिए कथन एक सही है। भारत में इसके निर्माण और कार्यान्वयन के लिए नोडल एजेंसी भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी होगी, इसलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न, भारतीय जैव विविधता के संदर्भ में ढोल या एशियाई जंगली कुत्ते की IUCN स्थिति क्या है? A least concern, B near threatened, C vulnerable, D endangered. इसका सही उत्तर है विकल्प डी इंडेंजर्ड। हाल ही में हुए एक अध्ययन से पता चलता है कि शिकार और निवास स्थान ढोल एवं बाघ के सह अस्तित्व को निर्धारित करते हैं। आपको बता दें कि ढोल एक जंगली मांसाहारी जानवर है जो कैनिडे परिवार के स्तनधारी वर्ग का सदस्य है। इन्हें एशियाई जंगली कुत्ते के रूप में भी जाना जाता है। यह वन पारिस्थितिकी प्रणालियों में शीर्ष शिकारी के रूप में ढोल एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। एक अध्ययन 2020 के अनुसार भारत में ढोल के संरक्षण में कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश उच्च स्थान पर है। इनकी IUCN स्थिति इंडेंजर्ड है, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न, हाल ही में खबरों में रहा योम किप्पुर युद्ध किन देशों के बीच लड़ा गया था? ए इजराइल और फिलिस्तीन, बी इजराइल और मिस्र सीरिया, सी इजराइल और ईरान, या फिर डी इजराइल और जॉर्डन। इसका सही उत्तर है विकल्प बी इजराइल और मिस्र सीरिया। हाल ही में हमास द्वारा इजराइल पर किए गए हमले की तुलना योम किप्पुर युद्ध से की जाने लगी। आपको बता दें कि योम किप्पुर युद्ध इजराइल, मिस्र और सीरिया के बीच एक संघर्ष था जो 6 से 25 अक्टूबर 1973 तक हुआ था। इसे अक्टूबर युद्ध या रमजान युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। एक समन्वित हमले से मिस्र और सीरिया ने रमजान के पवित्र इस्लामी महीने के दौरान हमले से इजराइल को आश्चर्यचकित कर दिया था।
हमले के दिन इजरायल के कई सैनिक यहूदी धर्म के सबसे पवित्र दिन Yom Kippur के लिए छुट्टी पर थे। अमेरिका द्वारा इजरायल का और सोवियत संघ द्वारा मिस्र एवं सीरिया का समर्थन करने से युद्ध और बढ़ गया। इसके परिणाम स्वरूप उन्नीस सौ अठहत्तर में कैंप डेविड समझौता हुआ, जहां इजरायल ने सीनियाई प्रायद्वीप को मिस्र को लौटा दिया। हालांकि युद्ध का सीरिया के लिए प्रतिकूल परिणाम हुआ, क्योंकि इजरायल ने रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण गोलान हाइट्स पर नियंत्रण बरकरार रखा, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि सीटीबीटी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे उन्नीस सौ छियानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाया गया था। दो, इसे प्रभावी होने के लिए चवालीस विशिष्ट परमाणु सक्षम देशों में अनुमोदन की आवश्यकता है। तीन, भारत ने सीटीबीटी को मंजूरी दे दी है। उपयुक्त में से कितने युग्म सुमेलित हैं? केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी कोई भी नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। हाल ही में रूस ने व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि सीटीबीटी के अनुसमर्थन को रद्द करने का इरादा व्यक्त किया है। आपको बता दें कि सीटीबीटी एक बहुपक्षीय संधि है जो सभी परमाणु विस्फोटक पर रोक लगाती है। इसे उन्नीस सौ छियानवे में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाया गया था, लेकिन यह अभी भी अनुसमर्थन चरण में है, इसलिए कथन एक सही है। इसे लागू होने के लिए चवालीस विशिष्ट परमाणु प्रौद्योगिकी धारक देशों द्वारा अनुसमर्थन की आवश्यकता है, इसलिए कथन दो सही है। हालांकि आठ देशों ने अभी तक इसका अनुमोदन नहीं किया है, जिनमें शामिल है चीन, मिस्र, भारत, ईरान, इजरायल, उत्तर कोरिया, पाकिस्तान और संयुक्त राज्य अमेरिका। इसलिए कथन तीन सही नहीं है। इस प्रकार केवल दो कथन ही सही है, इसलिए विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न, Tanzania की भौतिक विशेषताओं के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? ए, यह उत्तर में युगांडा, विक्टोरिया झील और केन्या से घिरा है। बी, इसकी मुख्य भूमि पर अधिकांश भाग 600 फीट से कम ऊंचाई पर स्थित है। सी, तांगानिका झील विश्व की दूसरी सबसे गहरी झील है। डी, ग्रेट रिफ्ट वैली इसके पश्चिमी भाग से होकर गुजरती है। इसका सही उत्तर है विकल्प बी। हाल ही में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Tanzania के राष्ट्रपति सामिया सुलुहू हसन के द्वारा द्विपक्षीय वार्ता की। दोनों पक्षों ने विभिन्न क्षेत्रों को कवर करते हुए समझौता ज्ञापनों का आदान प्रदान करने की योजना बनाई है। आपको बता दें कि Tanzania अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी भाग में स्थित एक देश है। यह उत्तर में युगांडा, विक्टोरिया झील और केन्या से घिरा हुआ है। इसके अलावा यह पश्चिम में रवांडा, बुरुंडी और कांगो, दक्षिण में जाम्बिया, मलावी और मोजाम्बिक से अपनी सीमा साझा करता है तथा इसकी पूर्वी सीमा हिंद महासागर द्वारा निर्धारित होती है। इसकी अधिकांश मुख्य भूमि 600 फीट 200 मीटर से अधिक ऊंचाई पर स्थित है। इस प्रकार विकल्प भी सही होगा। तांगानिका झील दुनिया की दूसरी सबसे गहरी झील है। ग्रेट रिफ्ट वैली इसके पश्चिम भाग से होकर गुजरती है।
अगला प्रश्न, मुंद्रा बंदरगाह के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह बंदरगाह हर मौसम में खुला रहता है। दो, यह भारत सरकार द्वारा संचालित है। उपयुक्त में से कौन सा कथन या कौन से कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इसका सही उत्तर विकल्प ए केवल एक। हाल ही में मुंद्रा बंदरगाह ने परिचालन के 25 वर्ष पूरे किए हैं। मुंद्रा भारत का सबसे बड़ा निजी बंदरगाह और सबसे बड़ा कंटेनर बंदरगाह है। यह गुजरात के कच्छ जिले में कच्छ की खाड़ी के उत्तरी तट पर स्थित है। यह गहरे बहाव वाला हर मौसम के अनुकूल बंदरगाह है, इसलिए कथन एक सही है। यह एक विशेष आर्थिक क्षेत्र भी है जिसे Adani ports and special economic zone limited द्वारा चलाया जाता है, इसलिए कथन दो सही नहीं है। यह बंदरगाह container, dry bulk, break bulk, तरल कार्गो और ऑटोमोबाइल सहित विभिन्न प्रकार के कार्गो को संभालता है। इस प्रकार विकल्प ए सही है। चलिए नोट कीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। कभी-कभी समाचारों में देखे जाने वाले Javan Rhino की IUCN स्थिति क्या है? A least concern, B vulnerable, C near threatened या फिर डी क्रिटिकली इंडेंजर्ड। इसका सही उत्तर कमेंट्स बॉक्स में देना ना भूलें। मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।